वजन घटाने की चाहत रखने वालों के लिए गर्मियों का मौसम सबसे अच्छा होता है, क्योंकि गर्मियों में हमें बार बार भूख नहीं लगती है। सूरज की चमकती धूप के साथ हमारे शरीर का मेटाबॉलिक रेट भी तेज हो जाता है, हमारा शरीर ज्यादा एक्टिव रहता है और ज्यादा calories बर्न होती हैं। ऐसे में आप सिर्फ कुछ आसान सी tips को अपनाकर गर्मियों के मौसम में अपना वजन, पेट और फैट कम कर सकते हैं। और आज के इस वीडियो में हम आपकी मदद के लिए तेजी से वजन घटाने वाली पांच आसान सी tips के बारे में बता रहे हैं, लेकिन उसके पहले ऐसे ही फायदेमंद हेल्थ वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल Ayurved Ka Khazana को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए। वेल, गर्मियों में वजन घटाने वाली पहली टिप है तरल पदार्थों का खूब सेवन करें। गर्मियों में हम सभी खूब सारा पसीना बहाते हैं और शरीर का बहुत सारा पानी खो देते हैं, जिसकी वजह से हमें सिर दर्द, थकान और शरीर दुखना जैसे कई स्वास्थ्य बीमारियां हो जाती हैं। ऐसे में शरीर को हाइड्रेटेड रखना बहुत ज़रूरी है, जिसके लिए आपको तरल पदार्थों का खूब सेवन करना चाहिए। आप हर 30 से 45 मिनट में ज़रूरत जितना पानी पीते रहिए और जो गर्मियां हैं इसमें ठंडी ड्रिंक्स का मज़ा ना ले तो फिर जीना ही किस काम का। तो आप गर्मियों में आम पन्ना, नारियल पानी, जलजीरा और नींबू पानी जैसी ठंडी, हेल्दी और टेस्टी ड्रिंक्स भी ले सकते हैं। शरीर को हाइड्रेटेड बनाए रखने से हमें बार-बार भूख नहीं लगती है और पाचन में भी सहायता मिलती है, जिससे वजन तेजी से कम होता है। गर्मियों के मौसम में Weight Loss की दूसरी टिप है अपनी डाइट में सीजनल फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को शामिल करें। गर्मियां वजन घटाने में सहायक एंटीऑक्सीडेंट्स और फाइबर से भरपूर फलों और सब्जियों का सीजन होती हैं। फल और सब्जियों को खाने से मिलने वाले फायदों की अगर हम बात करें तो इसमें calories की मात्रा कम होती है और आप कम calories का सेवन करने से ज़्यादा फैट जला पाते हैं। इनमें मौजूद प्रोटीन और फाइबर आपके पेट को भरा रखते हैं और ओवर ईटिंग करने से बचाते हैं। गर्मियों के फलों और सब्जियों में मौजूद पानी आपके शरीर को हाइड्रेटेड रखता है, जिससे आप एक्टिव बने रहते हैं और ज़्यादा calories और फैट बर्न करते हैं। इनमें मौजूद विटामिन्स और मिनरल्स आपके शरीर में पोषक तत्वों की कमी को दूर रखते हैं और भी कई अनोखे फायदे इससे आपको मिलते हैं। आप वाटरमेलन, मस्कमेलन, कैंटलूप, लौकी, करेला और खीरा जैसे फलों और सब्जियों को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। गर्मियों के मौसम में ठंडा और मीठा तरबूज खाने का जो मज़ा है ना, वो शायद पिज्ज़ा बर्गर से भी नहीं मिलता है। वेल, तीसरी टिप है ज़्यादा से ज़्यादा प्रोबायोटिक्स का सेवन करें। गर्मियों के मौसम में आपको अपनी डाइट में दही, किमची और छाछ जैसे नेचुरल प्रोबायोटिक्स को शामिल करना चाहिए। ये आपकी आंत के लिए फ़ायदेमंद होती है। इनका पाचन आसानी से हो जाता है और ये बाकी खाने का पाचन करने में भी शरीर की मदद करते हैं। इतना ही नहीं, दही आपके शरीर को ठंडा रखने में मदद करती है और ये प्रोटीन, विटामिन डी और कैल्शियम का भी अच्छा स्रोत होती है। इन्हीं फायदों की वजह से गर्मियों में और खासकर दोपहर के खाने में नियमित रूप से दही और छाछ को जरूर शामिल कीजिए।
गर्मियों में तेजी से वेट लॉस करने की चौथी टिप है, अपने डिनर को हल्का रखें। दिन में हमारे शरीर का मेटाबॉलिक रेट तेज होता है और खाने का पाचन जल्दी और अच्छी तरह से होता है। वहीं जैसे जैसे रात होती जाती है, हमारा मेटाबॉलिक रेट कम हो जाता है और शरीर के लिए भोजन को पचाना मुश्किल हो जाता है, जिस वजह से खाने का पाचन अच्छी तरह से नहीं हो पाता। और हम सब जानते हैं कि वजन बढ़ने का सबसे बड़ा कारण है खराब पाचन। इसीलिए रात के खाने में सलाद और सूप को ज़्यादा शामिल करें और आप अपने डिनर को हल्का रखें। साथ ही रात को 8 से 9 बजे तक डिनर ज़रूर कर लें। इससे आपको गर्मियों में वज़न कम करने में काफ़ी मदद मिलेगी। गर्मियों के मौसम में वज़न घटाने की पांचवी आसान टिप है, तले हुए खाने का सेवन करने से बचें। जी हाँ, डीप फ्राइड फूड्स को पचाना शरीर के लिए काफ़ी मुश्किल होता है। वहीं इन खानों में बहुत ज़्यादा calories होती हैं जो कि आपके शरीर में फैट के रूप में स्टोर हो जाती हैं। इसीलिए भले ही आप कितनी भी एक्सरसाइज करें या मुश्किल डाइट अपनाएं, लेकिन अगर आप अपनी डाइट में से तले हुए खाने को बाहर नहीं निकालेंगे तो वज़न कम करना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। तो तले हुए खानों की जगह आप उबले हुए, भुने हुए और ग्रिल्ड खानों को अपने आहार में शामिल कीजिए और इस गर्मियों के मौसम में अपना वजन घटा लीजिए। तो दोस्तों, हमें यकीन है कि इन पांच आसान सी टिप्स को अपनाकर इस गर्मियों के मौसम में आप अपना वजन आसानी से कम कर लेंगे। और वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही ऐसे ही फायदेमंद हेल्थ वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल Ayurved Ka Khazana को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। धन्यवाद।